सुजानपुर शहर को नशा मुक्त बनाने का संकल्ब शहर के लोगों ने लिया है इसके लिए शहर के सभी लोग एक चुट होकर नशे का खात्मा करेंगे ऐसी सोगन सुजानपुर शहर में आयोजित नशा हटाओ सुजानपुर बचाओ कारिकरम में ली गई कारेकरम का आयोजन बेपार मंडल सुजानपूर एवं सेबा समिती सुजानपूर के सुजनने से किया गया कारेकरम में बतौर मुख्या अती थी DSP Headquarter हितेश लखनपाल ने शिर्कत की इस मौके पर थाना परभारी सुभाष सास्त्री बिशेश रूप से उबसित रहे सुजानपूर शहर में आयोजित नशा हटाओ सुजानपूर बचाओ कारेकरम में बतौर मुख्याती थी DSP Headquarter हितेश लखनपाल ने शिर्कत की इस मौके पर उन्होंने कहा कि नशे के खात्मे को लेकर हमीरपूर पुलिस लगातार कारेक कर रही है जिसका परिणाम सब के सामने है लेकिन नशे को खतम तभी किया जा सकता है जब इसमें आम लोगों की सहभागी तोगी ऐसे में जागरुक बने नशे के खिलाब साथ ही पुलिस के साथ जानकारी साझा करें उन्होंने लोगों से आवान करते हुए कहा कि वे अपने भरोसे मन साथियों के साथ अपनी बातें शेयर करें ताकि आपर ये घटना होने से पहले नशे पर अंकुछल लगाया जा सके उन्होंने बताया कि सुदानपूर वेपार मंडल द्वारत जो ये नशे के खिलाफ कारेकरम शुरू किया गया है ये कारेकरम बनके ही सीमितना रहें ये जन आंदोलन बनकर जनता के सामने आए तब ही इस तरह के कारेकरमों का फाइदा हो सकता है उन्होंने हैरानी और चिंता जिताते हुए कहा कि हमीरपूर जिला सबसे शा जी गवा रहे हैं जो की सही बात नहीं है डियस पी हितेश लगनपाल ने चातर चातरों को संबोधित करते हुए कहा कि कि किसी भी तरह की साहिता के लिए टोल फ्री नंबर 112 पर संपर किया जा सकता है इस मौके पर थाना परभारी सुबाश शास्त्री ने भी नशे पर विस समान सरूप शौल और टोपी जो उने भेंट की गई थी उसे जरूरत पंद परिवार में देने की बात कहकर इसे विपार मंडल को वापिस कर दिया साथ ही उन्होंने सुदानपूर सेवा समीती को 5000 पे देने की घोशना भी की आपको बता दें कि सुदानपूर सेवा समीती दो गड़ी परिवारों को साहिता स्वरूप ये राशी भेंट की जाएगी इस मौके पर लोगों को जागरू करने के लिए पंपलिट्स भी बंटे गए